Hello student, welcome to the channel Civil Engineering Studio. Student, आपका स्वागत है एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं important terms for civil engineers part six. जी हाँ दोस्तों, ये आज का हमारा पार्ट सिक्स होने वाला है। यदि आपने हमारे प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं जिसमें हमने आपको पार्ट वन, टू, थ्री, फोर, फाइव तक बताया है, तो उसे आप चेक कर लीजिए, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ठीक है स्टूडेंट, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी साइट पर वर्क करने के लिए। आपको as a civil engineer, as a site engineer, ये सभी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। ठीक है स्टूडेंट, इससे क्या है कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है और एक अच्छा नॉलेज गेन हो जाएगा। क्योंकि जो आजकल की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है सिविल इंजीनियर्स की, उन्हें नॉलेज नहीं होने की वजह से उनको जॉब भी नहीं मिल पाती है। तो हम ऐसी ही सीरीज आपके लिए लाते रहते हैं ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन, ऐसी नॉलेज आपको मिलती रहे। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, हमारा जो फर्स्ट पॉइंट है उसमें हमने बात की है कि ऑर्डिनरी कंक्रीट क्या होता है। देखिए ऑर्डिनरी कंक्रीट ये है कि जब हम कोई टेम्परेरी वर्क करते हैं या फिर हम बिल्डिंग का वर्क कर रहे हैं, ठीक है ना, तो उसमें हम ये वाली चीज़ें यूज कर सकते हैं। कौन कौन सी? एम टेन, एम फिफ्टीन और एम ट्वेंटी, इन तीन ग्रेड का हम आसानी से यूज कर सकते हैं। बट मोस्टली हम आरसीसी के लिए एम ट्वेंटी ग्रेड यूज़ कर सकते हैं। रिइंफोर्स सीमेंट कंक्रीट के लिए हम एम ट्वेंटी ग्रेड यूज़ करते हैं हमारे बिल्डिंग के स्ट्रक्चर में। बाकी यदि आपको नॉर्मल वर्क करना है तो आप एम टेन और एम फिफ्टीन यूज़ कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर ये चीज़ समझना है कि ये एम टेन, एम फिफ्टीन और एम ट्वेंटी है क्या। तो देखिए हम थोड़ा सा आपको यहाँ पर नॉलेज दे देते हैं कि देखिए एम टेन जो होता है आपका, इसमें आपका एम होता है मिक्स और टेन होता है इसकी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ। ठीक है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ होता है। ठीक है, तो आपको ये टर्म पता होना चाहिए कि एम में एम क्या है और टेन क्या है। ठीक है स्टूडेंट, अब हम आपको यहाँ पर ये चीज़ बता देते हैं कि जो आपका एम टेन ग्रेड होता है, एम टेन ग्रेड होता है उसका रेशो कितना होता है। तो देखिए रेशो की यदि हम बात करते हैं तो एम टेन में रेशो होता है आपका वन रेशो थ्री रेशो सिक्स। ठीक है, इसको आपको याद रखना है क्योंकि साइट पे आपको यदि वर्क कराना है तो आपको ये रेशो पता होना चाहिए। ठीक है, अब जैसे इसमें आप देख लीजिए वन है आपका वन यूनिट सीमेंट कहलाता है, थ्री पार्ट आपका सेंट है आपका और सिक्स पार्ट आपका एग्रीगेट कहलाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। इसी तरीके से यदि हम बात करें एम फिफ्टीन की, तो एम फिफ्टीन में भी एम मिक्स होता है, फिफ्टीन इसकी कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ होती है। अब आप यदि इसके रेशो की बात करेंगे तो इसका रेशो होता है आपका वन रेशो टू रेशो फोर।
One part cement, two part sand, four part aggregates, ठीक है। इसी तरीके से एम ट्वेंटी का भी आप देख लीजिए, एम ट्वेंटी ग्रेड होती है आपकी one ratio one point five ratio three, एक डेढ़ तीन का रेसो आप नॉर्मली यूज कर सकते हैं और इसी के अकॉर्डिंग आप आपका वर्क करते हैं, तो इसलिए आपको ये चीज़ें पता होना चाहिए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है स्टैंडर्ड कंक्रीट। स्टैंडर्ड कंक्रीट कौन कौन सी होती है? एम ट्वेंटी, एम ट्वेंटी फाइव से लेकर एम फिफ्टी तक, मतलब एम पच्चीस से लेकर एम पचास तक की जो भी आपकी कंक्रीट होगी वो स्टैंडर्ड कंक्रीट होगी, जो कि आपको हाई राइज बिल्डिंग में वर्क होता है, अलग अलग टाइम पे यूज होता है, डैम ब्रिजेस में इन चीज़ों का यूज होता है, ठीक है। अब एम ट्वेंटी फाइव का ग्रेड हम यहाँ पर देख लेते हैं। एम ट्वेंटी फाइव का ग्रेड होता है आपका वन रेसो वन रेसो टू, ठीक है स्टूडेंट। तो आपको ये सारे टर्म याद होना चाहिए, मेनली ये तीन टर्म आपको याद होना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट। नाउ हम आते हैं हमारे high strength concrete. High strength concrete जहाँ पर आपको स्ट्रेंथ की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, जहाँ पर वाइब्रेशन ज़्यादा होने वाले हैं, जहाँ पर वाटर का इफेक्ट ज़्यादा पड़ने वाला है, तो वहाँ पर हम हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट को यूज़ करते हैं। तो एम सिक्सटी से लेकर एम एट्टी तक हम इसका यूज़ करते हैं। हालांकि एम थर्टी तक एम ट्वेंटी फाइव से आपका से ऊपर वाली जो ग्रेड आप यूज़ करते हैं उसमें आपका मिक्स डिजाइन यूज होने लगता है, ठीक है स्टूडेंट, इसको भी आपको याद रखना है। नाउ नेक्स्ट है हमारा cement store always in dry places. देखिए स्टूडेंट, जो भी सीमेंट आपकी सबसे इंपॉर्टेंट मटेरियल होता है आपकी बिल्डिंग में, तो उसको आपको हमेशा ड्राई प्लेसेस पर ही स्टोर करके रखना है, कि जहाँ पर सूखी जगह है वहीं पर आपको इसको रखना है। क्यों रखना है? यदि मान लीजिए आपकी सीमेंट है, सीमेंट यदि मान लीजिए इसका किसी के साथ रिएक्शन हो जाता है, इट मीन्स वाटर के साथ रिएक्शन हो सकता है, ठीक है, मॉइस्चर के साथ इसका रिएक्शन हो सकता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के से इसका रिएक्शन हो सकता है। तो आपको ये सभी चीज़ों से बचाने के लिए सीमेंट को एक ड्राई प्लेसेस पर स्टोर करके रखना पड़ता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यदि सीमेंट में यदि किसी प्रकार की रिएक्शन हुई तो उसमें बहुत सारी चीज़ें चेंजेस हो जाएगी, उसका कलर चेंज हो जाएगा, उसका टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, उसमें लम्स क्रिएट हो जाएंगे, ठीक है। उसकी सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ उसकी कम हो जाएगी यदि सीमेंट यदि आपकी किसी भी रिएक्शन को क्रिएट होती है तो, ठीक है स्टूडेंट। इसको आपको याद रखना है कि सीमेंट को हमेशा ड्राई प्लेसेस पर स्टोर करके रखना है, ठीक है, और ओपन एटमोस्फियर में भी इसको नहीं छोड़ना है, एक पैक कमरे में ही आपको इसको रखना है, ठीक है student. Now concrete cube filled in three layer. जब भी हम कंक्रीट का टेस्ट करते हैं तो टेस्ट करने के लिए हमें क्यूब बनाना पड़ता है। अब उस क्यूब को बनाने के लिए इस टाइप का आपका क्यूब होता है। इस क्यूब में हम आपको क्या देते हैं, कंक्रीट फिल करते हैं। इस कंक्रीट इस क्यूब में हमें तीन लेयर में आपको काम करना पड़ता है, ठीक है। अब ये जो क्यूब होता है इसकी साइज आप देख लीजिए, 150 mm by 150 mm by 150 mm, ठीक है, या 150 fifteen centimetre by fifteen centimetre by fifteen centimetre इसकी इस साइज होती है। तो इस साइज को भी आपको यूज देखना है, क्योंकि यही क्यूब आपकी साइट पर आपकी लेबोरेटरी में यूज होने वाले हैं, तो आपको इसका स्टैंडर्ड साइज पता होना चाहिए, ठीक है। और इसको तीन लेयर में आप फिल करते हैं, ठीक है, one two three, three layer में आप इसको कंप्लीट करते हैं, इसको आपको ध्यान रखना। देखिए हमारा नेक्स्ट है number of brick in one metre cube. ये आपको याद रखना कि 500 ब्रिक आपकी वन मीटर क्यूब में यूज होती है। अब आपको वन मीटर क्यूब के लिए बता दिया गया है। अब एक चीज हम आपको यहाँ पर एक बता देते हैं कि यदि आप वन क्यूबिक फीट की बात करें, वन क्यूबिक फीट की बात करें तो वन क्यूबिक फीट में आपकी ब्रिक आती है 13.5 ब्रिक्स, साढ़े तेरह ब्रिक्स का यूज आप वन क्यूबिक फीट में करते हैं, ठीक है स्टूडेंट। नाउ नेक्स्ट है हमारा number of bricks in 230 mm brick wall. यदि आप 230 mm ब्रिक वॉल यूज करते हैं वन मीटर क्यूब में तो आपकी 496 ब्रिक लगेगी। सिमिलरली यदि आप 115 mm थिक वॉल यूज करते हैं तो आपकी वन स्क्वायर मीटर में 56 ब्रिक लगेगी। इसे भी आपको याद रखना है, ठीक है स्टूडेंट। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हम आपको बता रहे हैं, ये साइट पर आपको बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। आपको बिलिंग करने के लिए भी बहुत आसानी होती है कि हमें कितनी चीज़ें यूज हो रही है, ठीक है स्टूडेंट। नाउ द नेक्स्ट है हमारा minimum percentage of steel in column. Column जो आपका होता है उसमें मिनिमम परसेंटेज ऑफ स्टील कितना होना चाहिए, इसके बारे में हम देखते हैं। देखिए क्राइटेरिया आपका बोलता है आईएस कोड के अकॉर्डिंग, आईएस कोड कौन सा आपका four five six two thousand के अकॉर्डिंग आपको क्राइटेरिया दिया हुआ है कि zero point eight percent of gross area आपका स्टील होना ही चाहिए, ठीक है, ये मिनिमम क्राइटेरिया। अब यहाँ पर हम देख लेते हैं maximum percentage of steel in column. तो जो मैक्सिमम परसेंटेज है स्टील का कॉलम में वो होना चाहिए आपका सिक्स परसेंट ऑफ ग्रोस एरिया। जो भी आपका ग्रोस एरिया है उसका आपका सिक्स परसेंट स्टील होना चाहिए कॉलम के ग्रोस एरिया से, ठीक है स्टूडेंट। तो ये था स्टूडेंट आज का हमारा टॉपिक जिसमें हमने टेन पॉइंट्स डिस्कस किए। ऑर्डिनरी कंक्रीट के बारे में हमने देखा, साथ ही साथ उसकी ग्रेड से और रेशो को भी हमने यहाँ पर डिस्कस किया। फिर हमने आपको बताया कि स्टैंडर्ड कंक्रीट कहाँ यूज होता है और मिक्स डिजाइन क्या होती है, ठीक है। साथ ही साथ हमने हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट के बारे में भी डिस्कशन किया। फिर हमने आपको बताया कि सीमेंट है, सीमेंट को हमेशा ड्राई प्लेसेस में रखना चाहिए ताकि उसमें किसी भी प्रकार की एटमॉस्फेरिक या मॉइस्चर रिएक्शन ना हो। कंक्रीट क्यूब हमेशा आपको तीन लेयर में फिल करना है क्योंकि तीन लेयर में इसकी अच्छे से बॉन्डिंग हो जाती है और ये अच्छे से पूरी फील हो जाता है, इसलिए हमें तीन लेयर में आपको यूज़ करना है। और जो कंक्रीट क्यूब का साइज होता है उसके बारे में भी डिस्कशन किया हमें कि 150 fifty M M by one fifty M M by one fifty M M. आपको यही चीज़ थोड़ा सा थंब रूल याद रखना है कि एक मीटर क्यूब में आपकी 500 ब्रिक आती है और वन क्यूबिक फीट में साढ़े तेरह ब्रिक आती है। यदि आप दो सौ तीस M M thick wall brick wall use कर रहे हैं तो वन मीटर क्यूब में फोर नाइन्टी सिक्स ब्रिक आएगी। ये आपका इंक्लूडिंग, इंक्लूडिंग वेस्टेज है, इसमें आपका वेस्टेज भी इंक्लूड हो चुका है। और अब यदि आप एक सौ पंद्रह एम एम की थिक वॉल यूज़ कर रहे हैं तो वन स्क्वायर ब्रिक में वन स्क्वायर मीटर में आपकी फिफ्टी सिक्स ब्रिक आएगी। ठीक है स्टूडेंट। और कॉलम का क्राइटेरिया हमने आपको अभी हाल बताया कि कॉलम यदि मिनिमम परसेंटेज देखेंगे तो पॉइंट एट परसेंट आएगा और यदि मैक्सिमम देखेंगे तो पॉइंट सिक्स परसेंटेज आएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो ये था आज का हमारा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसमें हमने बहुत सारे टर्म्स को देखा। ऐसे ही टर्म्स को, ऐसे ही नॉलेज को प्राप्त करने के लिए हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मोटिवेशन बढ़ाइए और इसी तरीके से हम आपको आगे चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आपको सभी नोटिफिकेशन टाइम पर मिलते रहे। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for the watching.